नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी चैनल में। तो आज की हमारी recipe इतनी टेस्टी बनने वाली है कि नाम सुनते ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिए सेव भुजिया, पापड़ी चाट, चनाचूर गरम, हरी मटर, कटे हुए टमाटर, साथ में स्वीट कॉर्न, उबले हुए आलू और यहाँ पे मैंने प्याज को भी काट के रख लिया है। तो देखिए यहाँ पे मैंने काफ़ी इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा कर लिया है। साथ में मैंने यहाँ पे सुपर टेस्टी ग्रीन और स्पाइसी एक चटनी बना के पहले से ही तैयार कर ली है। और इसी के साथ में मैंने यहाँ पे मुरमुरा को भी मसालेदार चटकारेदार फ्राई करके तैयार कर लिया है। और ढेर सारे डाल दिए इसके अंदर मूंगफली के दाने, काफ़ी क्रंची होने तक इनको हमने भून लिया था। देखिए यहाँ पे कुरकुरा मुरमुरा बन के तैयार हो चुका है। तो मैंने इसके अंदर हांडी के अंदर मुरमुरा को ट्रांसफ़र कर लिया है। तो आपको जितनी recipe की तैयारी करनी है उस हिसाब से मैंने यहाँ पे मुरमुरा ले लिया है। तो करीब मैं चार से पाँच लोगों के लिए आज bhel puri chaat बनाने वाली हूँ। अब मैंने यहाँ पे पैन के लिए अंदर करीब दो चम्मच ऑयल डाला है, आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डाल दी है, साथ में डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसी के साथ में मैंने जो मटर को रखा था उबाल के उसे डाल दिया है। थोड़ा सा हम मटर को खुली आंच पर ही रोस्ट कर लेंगे क्योंकि भुनी हुई मटर खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है। इसी के साथ में दो से तीन कटी हुई मैंने हरी मिर्च डाल दी है और स्वीट कॉर्न को भी उबाल के रखा था उसे भी हम मटर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, उसे थोड़ा सा टॉस करेंगे। साथ में डाला मैंने काली मिर्च का पाउडर, ये आलू के अंदर काफ़ी टेस्टी लगता है। और साथ में मैंने जो यहाँ पे आलू को उबाल के रखा था उसे डाल देंगे। साथ में डालेंगे कुछ मसाले, थोड़ा सा डाला है मैंने गोलगप्पे का मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला है, साथ में डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और स्वाद अनुसार जाएगा नमक और साथ में डाल देंगे थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया। तो चलिए सारे मसालों को हम आलू के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आज मैंने बहुत ही चटकारेदार और सुपर टेस्टी आलू और मटर का मिक्सचर बना के यहाँ पे तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे तैयार हो चुका है। तो चलिए इसको रख देंगे हम साइड में और recipe की आगे तैयारी करेंगे। तो मुरमुरा के अंदर डालेंगे कटा हुआ प्याज, टमाटर जाएगा, साथ में जाएगा यहाँ पे जो हमने आलू का चटकारेदार मिक्सचर बनाया था वो डाल दिया है। एक चम्मच डार्क सोया सॉस डालेंगे और साथ में डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, फ्लेवर के लिए काफ़ी अच्छा लगता है। आधा कटा हुआ नींबू डाल देंगे, अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़े से डाले हैं चना जोर गरम, साथ में जाएगी यहाँ पे बेसन की सेव भुजिया, ये थोड़ी सी तीखी है और मैंने पहले से ही यहाँ पे इमली और गुड़ की ये चटनी बनाई थी वो डाल देंगे। एक चम्मच भर के डाला है टमाटो केचप और इसी के साथ में ग्रीन स्पाइसी चटनी डाल देंगे और थोड़ी सी मैंने डाल दी इसके अंदर पापड़ी चाट, ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है। और साथ में डाला है कटा हुआ हरा धनिया और मैंने यहाँ पे अनार के दाने डाले हैं। ये खाने में इनकी हल्की सी मिठास bhel puri के स्वाद में चार चांद लगा देगी। तो बस इनको अच्छी तरह से घुमाते हुए हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है, क्योंकि bhel puri chaat की सबसे ख़ास बात यही है, उसको अच्छी तरह से पलटते हुए हमें मिक्स करना होता है। तो देखिए इतनी बढ़िया मसालों की खुशबू आ रही है और हमने बिल्कुल मार्केट स्टाइल बहुत ही आसान तरीके से झटपट bhel puri chaat बना के तैयार कर ली है। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी हैं। तो आज हमने कितनी आसान तरीके से बिल्कुल मार्केट जैसी सुपर टेस्टी bhel puri chaat बना के तैयार कर ली है। तो फ्रेंड्स, कुछ नया खाने का मन हो, हल्की फुल्की भूख हो, तो आप इस तरह की recipe कम समय में बना के तैयार कर सकते हैं। और यकीन मानिए ये recipe सभी लोगों को बेहद पसंद आती है। आप इसमें अपने हिसाब से इंग्रेडिएंट्स कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे प्लेटिंग की तैयारी कर ली है और कितनी बढ़िया इस प्लेट को मैंने सजाया है। देखने में इसका लुक देखिए कितना बढ़िया दिखाई दे रहा है कि बस खाने के लिए आप टूट पड़ेंगे। तो चलिए अब बारी है टेस्टिंग की। सच में मुझे खाते ही मज़ा आ गया। तो आप फ्रेंड्स, आप bhel puri chaat बनाइए, पूरे परिवार के साथ इसका स्वाद लीजिएगा, आपको ये recipe बेहद पसंद आएगी। Bye, take care.